नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे आईटीसी के शेयर के बारे में, जो कि हमको पिछले दिन के मुकाबले लगभग आधा परसेंट डाउन साइड की ओर गया है और 184 के आसपास हमको इसमें क्लोजिंग आज के दिन देखने को मिली है। सो वॉल्यूम पिछले दिन से हमको थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला है, लेकिन यहाँ पे पूरा दिन हमको यहाँ पे एक रेड कैंडल आज के दिन देखने को मिली है। यहाँ से शेयर ने एक बार ऊपर जाने की भी कोशिश की, लेकिन यहाँ पे ये जा नहीं पाया। लेकिन लास्ट में आते आते हमको यहाँ पे थोड़ा नीचे की ओर आता हुआ बंद हुआ, लगभग यहाँ पे पचास जीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट यहाँ पे आधा परसेंट डाउन साइड की ओर आता हुआ हमको देखने को मिला। सो यहाँ पे अगर आपको बाइंग की पोजीशन बनानी है इसके अंदर, तो किन लेवल्स के ऊपर आप इसमें यहाँ पे फोकस वगैरह कर सकते हैं और आईटीसी में यहाँ पे बाइंग की पोजीशन अभी बनती भी है या नहीं, तो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। और अगर आप इसमें बाइंग करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे किन लेवल्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तभी आप यहाँ पे आपका जो लॉस होगा वो यहाँ पे इसमें लिमिटेड हो सकता है। तो आपको बिल्कुल यहाँ पे ध्यान से यहाँ पे पूरी वीडियो लास्ट तक यहाँ पे ज़रूर देखिए। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, वो सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए, ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सके। सो सबसे पहले हम देखेंगे कि पिछले पाँच दिन में आप देख सकते हैं, पहले दिन हमको एक अच्छी खासी यहाँ पे ग्रीन कैंडल देखने को मिली। यहाँ पे वॉल्यूम आप देखिए, वॉल्यूम हमको थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला है अच्छा खासा, और यहाँ पे इसका लो लगा था लगभग 180 के पास और इसका हाई लगा था लगभग आप देखिए 190 के ऊपर। सो लगभग दस दस रुपये की यहाँ पे हमको मूवमेंट देखने को मिली थी और वॉल्यूम भी हमको अच्छा खासा देखने को मिला। तो उसके लगातार यहाँ पे पिछले चार दिन हमको यहाँ पे थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला है। तो यहाँ पे वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमको वॉल्यूम की भी पिछले चार दिन में कमी देखने को मिल रही है। तो पिछले पाँच दिन में वॉल्यूम जो है वो यहाँ पे डिक्रीज़ हो रहा है और यहाँ पे जो आईटीसी का शेयर प्राइस है वो भी यहाँ पे हमको थोड़ा डिक्रीज़ होता हुआ देखने को मिल रहा है। सो पिछला यहाँ पे 180 के आसपास इसने यहाँ पे अपना एक सपोर्ट लिया था, तब उसके बाद यहाँ से लग रहा था कि अच्छी खासी इसमें बाइंग आई थी और यहाँ से अगर ये लेवल को अगला जो इसका यहाँ पे रेजिस्टेंस बना हुआ है 190 के आसपास, अगर इसको यहाँ पे ये तोड़ देता है 190.80 के, तब यहाँ से हम इसमें बाई की नई पोजीशन यहाँ पे बना सकते थे। सो मैंने आपको कहा था कि अगर इसके बाद हमको एक अच्छी यहाँ पे ग्रीन कैंडल देखने को मिलती है वॉल्यूम के साथ, तब यहाँ पे इसमें बाई की पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन उसके बाद यहाँ पे हमको अच्छा खासा यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिला। सो यहाँ पे वॉल्यूम इसमें कमी देखने को मिली है, जिसकी वजह से मैं कहूँगा कि ज़्यादा नीचे की और यहाँ पे ये ज़्यादा आईटीसी का शेयर नहीं हमको आता हुआ देखने को मिल सकता। सो यहाँ पे लगभग 180 को दोबारा यहाँ पे ये रीटेस्ट ज़रूर करता हुआ देखने को मिल सकता है। सो अगर आपको यहाँ पे बाइंग वगैरह की नई पोजीशन बनानी है तो अगर यहाँ पे 180 के ऊपर ऊपर यहाँ पे हमको सस्टेन करता हुआ देखने को मिलता है और इस लेवल को यहाँ पे नहीं तोड़ता है, तब आप इसमें यहाँ पे फ्रेश पोजीशन यहाँ पे बाय की ओर बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका अच्छा खासा यहाँ पे एक सपोर्ट यहाँ पे बना हुआ है। पहले भी आप देखिए यहाँ पे अपने लोअर लेवल्स 150 160 के पास यहाँ पे ये चल रहा था। उसके बाद हमको अच्छा खासा वॉल्यूम आप देख सकते हैं, इसमें वॉल्यूम यहाँ पे लगातार इंक्रीज होता हुआ गया और यहाँ पे हमको अच्छा एक ब्रेकआउट देखने को मिला और उसके बाद यहाँ पे लगभग यहाँ पे ये दो सौ चार रुपये के आसपास यहाँ पे गया था। उसके बाद हमको थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला और इस जगह पे इसने अच्छा खासा यहाँ पे सपोर्ट लिया और उसके बाद फिर से यहाँ पे हमको एक अपमूव देखने को मिली और काफ़ी टाइम यहाँ पे ऊपर के लेवल्स के ऊपर यहाँ पे ये रहा। सो अभी यहाँ पे थोड़ा हमको फिर से गिरावट देखने को मिल रही है और इसके बाद जो पहले यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया था उसी के आसपास यहाँ पे हमको दोबारा एक एक बार इसने यहाँ पे सपोर्ट ज़रूर हमको देखने को मिला है। सो हो सकता है यहाँ पे एकदम से ऊपर नहीं गया, जिसका मतलब है कि यहाँ से ये दोबारा इसी लेवल के आसपास यहाँ पे ये कंसोलिडेट कर सकता है इसी जोन के अंदर अंदर, या फिर एक बार इस लेवल को यहाँ पे ये दोबारा रीटेस्ट कर सकता है। अगर वॉल्यूम के साथ हमको यहाँ पे पूरी मार्केट के अंदर बाइंग सॉरी सेलिंग देखने को मिलती है तब यहाँ पे आईटीसी के अंदर भी हमको यहाँ पे ये लेवल टूटता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा यहाँ पे ये थोड़ा मुश्किल ज़रूर यहाँ पे लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमको काफ़ी इसका चार्ट जो है वो यहाँ पे अच्छा देखने को मिल रहा है। सो अगर ये सपोर्ट के ऊपर यहाँ पे ये रीटेस्ट इसको दोबारा करता है और इसको नहीं तोड़ता है, तब आप इसमें अगर चाहें तो नई बाय की पोजीशन बना सकते हैं। उसके बाद अगर मान लीजिए ये कंसोलिडेट करता हुआ यहाँ भी हमको दोबारा 190 के आसपास भी गया, तब भी यहाँ पे आपको शॉर्ट शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे लगभग दस रुपये का यहाँ पे फ़ायदा हो सकता है। और अगर आप यहाँ पे इसमें लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे तब यहाँ पे ये अगर मान लीजिए इस लेवल के आसपास इसमें बाइंग की और इस लेवल को दोबारा यहाँ पे ये तोड़ देता है, जो कि हम देख सकते हैं पहले इसने यहाँ पे एक बार आप देखिए यहाँ पे एक बार इस लेवल को इसने तोड़ा था, उसके बाद यहाँ पे फिर से इस लेवल के नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद फिर से यहाँ पे इस लेवल को तोड़ने के बाद फिर से ऊपर के ऊपर के जोन के अंदर आपको या जाता हुआ देखने को मिला। सो यहाँ पे भी हमको ये देखने को ज़रूर यहाँ पे मिल सकता है। सो यहाँ पे आपको मैं कहूँगा अगर 180 के आसपास आप इसमें बाइंग वगैरह करते हैं तभी आप यहाँ पे मैं कहूँगा कि आपका रिस्क जो है वो यहाँ पे थोड़ा कम हो सकता है। अगर मान लीजिए 180 के आसपास इसमें अब अगर यहाँ पे शेयर जब भी आता है अब इसमें बाइंग वगैरह करते हैं तब आप इसमें लगभग यहाँ पे 177 या 175 का अपना स्टॉप लॉस लगा के लगभग यहाँ पे दो सौ दस रुपये तक यहाँ पे आप TARGET अपना जो है वो देख सकते हैं। सो ये लेवल तोड़ना थोड़ा मुश्किल होगा, ये भी आप देख सकते हैं। इसमें हमको अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिला था और तभी इसने यहाँ पे इसको तोड़ा था और उसके बाद दोबारा नीचे की ओर आया। उसके बाद आप देखिए इस लेवल को तोड़ने के बाद फिर से यहाँ पे हमको अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे अपमूव देखने को मिली, जिसके बाद यहाँ पे ये ऊपर के लेवल के ऊपर यहाँ पे सस्टेन कर पाया। सो आपको भी यहाँ पे अभी वॉल्यूम की थोड़ी हमको कमी देखने को मिली है। अगर यहाँ पे वॉल्यूम हमको इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलता है तभी यहाँ पे ये लेवल को ये दोबारा यहाँ पे तोड़ सकता है और उसके बाद यहाँ पे दो सौ दस रुपये का लेवल भी हमको इसमें आता हुआ देखने को मिल सकता है। सो अभी हम यहाँ पे कहेंगे थोड़ा वेट कीजिए जब तक लोअर लेवल्स के आसपास यहाँ पे आईटीसी का शेयर जो है वो आता हुआ हमको नहीं देखने को मिलता।
सो बात करते हैं आज के दिन की, लगभग तीन बजे तक इसमें हमको सत्तर लाख के आसपास डिलीवरी क्वांटिटी हमको देखने को मिली है और फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास। सो हम देखेंगे पिछले एक महीने का चार्ट आप देखिए, पिछले दिन हमको फिफ्टी थ्री परसेंट यहाँ फिफ्टी थ्री लाख के आसपास यहाँ पे हमको जो डिलीवरी है वो लोगों ने उठाई थी। सो आज हमको थोड़ी डिलीवरी ज़रूर इसमें देखने को मिली है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा वॉल्यूम हमको इसमें थोड़ा कम देखने को मिला है। अगर मान लीजिए यहाँ पे वॉल्यूम थोड़ा थोड़ा यहाँ पे इंक्रीज होता जाता है और यहाँ पे जो शेयर है वो थोड़ा थोड़ा अपसाइड की ओर जाता है, तब यहाँ पे ये इस लेवल को तोड़ने के इसके चांसेस ज़्यादा होंगे। सो इस लेवल के अंदर अंदर आपको यहाँ पे अगर बाइंग वगैरह करनी है 180 से लेके 190 के अंदर अंदर, तब यहाँ पे मैं कहूँगा अगर इसको यहाँ पे ये तोड़ता है तभी हम इसको यहाँ पे इस इस लेवल के आसपास इसमें बाइंग वगैरह कर सकते हैं। या फिर अगर ये नीचे के लेवल इसके ऊपर यहाँ पे सस्टेन कर पाता है, इसके ऊपर ऊपर यहाँ पे सस्टेन करता पाता है, इसको यहाँ पे तोड़ता नहीं है, तब आप यहाँ पे इस लेवल के आसपास इसमें नई बाइंग की पोजीशन वगैरह बना सकते हैं। लेकिन आपको इस लेवल के अंदर अंदर यहाँ पे बिल्कुल पोजीशन नहीं बनानी है, क्योंकि क्योंकि मान लीजिए यहाँ पे आपने इस लेवल के आसपास कभी भी यहाँ पे आपने पोजीशन वगैरह बना ली, तो यहाँ पे तो आप बनाएंगे नहीं। अगर यहाँ पे दो तीन दिन यहाँ पे अपसाइड की ओर गया है तब आप इसमें नई पोजीशन बनाते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये इस लेवल को दोबारा रीटेस्ट करता है। जैसे आप देखिए पहले इसने यहाँ पे एक बार लो लगाया था, उसके बाद अगले दिन भी यहाँ पे इसने लगातार दो दिन इसको टेस्ट किया था, लेकिन यहाँ पे ये ऊपर की ओर नहीं जा पाया। फिर से यहाँ पे हमको थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला। सो यहाँ से फिर से यहाँ पे हमको लोअर लेवल्स के आसपास लगभग 180 के आसपास आता हुआ देखने को मिल सकता है और यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन जो है वो यहाँ पे काफ़ी लंबे समय तक भी चल सकता है। सो आप यहाँ पे बिल्कुल पैनिक कर सकते हैं यहाँ पे। सो तभी मैं कहूँगा आपको यहाँ पे हमेशा यहाँ तो फिर लोअर लेवल्स के आसपास बाइंग करनी चाहिए। अगर यहाँ पे ये अपने सपोर्ट के ऊपर ऊपर रहता है, सपोर्ट को अगर यहाँ पे तोड़ता नहीं है तभी आपको बाइंग वगैरह करनी चाहिए, या फिर अपने ये रजिस्टेंस जो है वो इसको यहाँ पे अच्छा खासा तोड़ के ब्रेकआउट यहाँ पे हमको थोड़ा देखने को मिलता है, तभी आप इसमें नई बाइंग की पोजीशन वगैरह यहाँ पे बना सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दूंगा, आप अपना एनालाइज खुद कीजिए, उसके बाद इसमें या किसी और शेयर के अंदर यहाँ पे पोजीशन वगैरह बनाइए। सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और भी लाता रहूँ। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, ताकि मैं भी ऐसी वीडियो बनाने के लिए आपके लिए और भी मोटिवेट होता रहूँ। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।